नमस्कार दोस्तों, चंपारण कॉम्पिटिटिव क्लास में आप सबका स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। एनटी ntpc और दरोगा के लिए एक टेस्ट सीरीज चल रहा है, खासकर दरोगा के लिए बहुत ही उपयोगी है, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, जब ग्रीनविच में मध्याह्न के एक जगह का स्थानीय समय पाँच बजे शाम है, निम्नलिखित में से वह कौन सा यमोत्तर है जिस पर उपयुक्त जगह अवस्थित है? चलिए इसका आंसर करिए। पचहत्तर पूर्व, पचहत्तर पश्चिम, एक सौ पचास पूर्व, एक डेढ़ सौ पश्चिम, क्या होगा? तो इसका आंसर आंसर होगा पचहत्तर डिग्री पूर्व। देखिए एक घंटा में टोटल साठ मिनट होता है, पाँच घंटा में ये तीन सौ मिनट हो जाएगा और एक डिग्री बराबर चार मिनट होता है, तो इसको भाग देंगे तो पचहत्तर डिग्री आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> दो नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? कपास, मूंगफली, मक्का, सरसों। आंसर करें, आंसर हो जाएगा सरसों, बाकी सब खरीफ फसल है। ठीक है, फसलों फसलों का ऋतु के आधार पर वर्गीकरण निम्न प्रकार से किया जाता है। ऋतु के आधार पर फसल का वर्गीकरण करते हैं। अब देखिए कैसे वर्गीकरण किया जाता है। फसल को मुख्यतः निम्न प्रकार बांटा गया है, एक रबी फसल, खरीफ फसल और जायद फसल। रबी फसल, खरीफ फसल, जायद फसल। ठीक है, व्यावसायिक फसलों को नकदी फसल के नाम से भी जाना जाता है। व्यावसायिक जो फसल होता है जैसे उसको नकदी फसल के नाम से जाना जाता है। व्यावसायिक फसल में कौन कौन आते हैं? तो नकदी फसल में देखिए तंबाकू, जूट, कॉफी, चाय आदि आते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के संदर्भ में वनों का उच्चतम प्रतिशत मिलता है? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोर, त्रिपुरा और मिजोरम। आंसर हो जाएगा मिजोरम। ठीक है, अब देखिए मिजोरम में मिजोरम में पचासी पॉइंट फोर वन प्रतिशत। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में, ये अरुणाचल प्रदेश में अरुणाचल प्रदेश में seventy nine point six three प्रतिशत। मेघालय में कितना है? तो मेघालय में सिक्स सेवेंटी सिक्स पॉइंट हो जाएगा थ्री थ्री प्रतिशत। ठीक है, सबसे अधिक मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और तब ठीक है मेघालय। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अधिपादप मुख्यतः पाए जाते हैं कोणधारी वनों में, मानसूनी वनों में, सावना वनस्पति में, विषुवतीय वनों में। आंसर करें चार नंबर का आंसर होगा विषुवतीय वनों में। चलिए आगे देखते हैं, केसर की सबसे अधिक मात्रा उत्पन्न होती है पूर्वी पहाड़ी में, कश्मीर में, केरल में, गोवा में। क्या होगा? तो इसका आंसर कश्मीर हो जाएगा। यह विश्व का सबसे कीमती पौधा है।
भारत में केसर की खेती जम्मू कश्मीर में की जाती है। ठीक है, विश्व में केसर उगाने में प्रमुख देश स्पेन, ईरान, फ्रांस, इटली, रूस, ग्रीक, जापान, भारत आदि है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर भारत में उप हिमालयीय क्षेत्र के सहारे फैले मैदान को क्या कहते हैं? तराई, दून, खादर, भांबर। भाबर। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा भाबर। चलिए आगे देखते हैं। निम्नलिखित राज्यों में से किसकी तटरेखा सर्वाधिक है? गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, तमिलनाडु। आंसर करें। आंसर होगा गुजरात। गुजरात राज्य की तटरेखा सबसे अधिक है, कितना है? 1214 किलोमीटर। चलिए आगे देखते हैं। आगे है, साइमन कमीशन की संस्तुतियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसने प्रांतों में द्वैध शासन से उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की। इसने गृह विभाग के अधीन अंतर प्रांतीय परिषद स्थापित करने की सुझाव दिया। अगला है, इसने केंद्र में द्विसदनात्मक विधायक के उन, उन्मूलन का सुझाव दिया। इसने भारतीय पुलिस सेवा के इस प्रावधान के साथ सृजित करने की संस्तुति की कि ब्रिटिश भारत की ब्रिटिश भर्ती भारत की भर्ती की तुलना में कम वेतन तथा अधिक वेतन होगा। ये सब नहीं, इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर। इसने प्रांतों में द्वैध शासन के उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की। चलिए, इस कमीशन को, कमीशन जो था उसके सभी सदस्य सात थे, यानी सात सदस्य थे, उसमें एक भी भारतीय नहीं शामिल था। ठीक है, इसलिए इस कमीशन को गोरा कमीशन भी बोला जाता है। ठीक है, इस कमीशन को श्वेत कमीशन भी बोला जाता है। चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के किस शासक ने की थी? धर्मपाल, गोपाल, देवपाल, महिपाल। आंसर करें, आंसर होगा धर्मपाल। विक्रमशिला नामक प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के शासक धर्मपाल ने की थी। इस विश्वविद्यालय में ब्रजयान शाखा की पढ़ाई होती थी। वर्तमान समय में बिहार के भागलपुर जिले में ये विश्वविद्यालय स्थित है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रसिद्ध विद्वान अतीश दीपंकर शिक्षा ग्रहण किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था? आंसर करें तो बलबन दिया हुआ है, फिरोज तुगलक दिया हुआ है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुग, तुगलक हैं। आंसर करें, आंसर हो जाएगा फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक ने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था। चलिए आंसर करें अगला क्वेश्चन का, डीआरडीओ द्वारा भारतीय सेना हेतु स्वदेश विकसित ड्रोन का नाम क्या है? भारत, भीष्म, कर्ण, पृथ्वी। इसका नाम है भारत। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड किस देश में इंडियन प्रीमियर लीग अर्थात आईपीएल 2020 आयोजन करने, करना चाहता है? नेपाल, पाकिस्तान, संयुक्त अरब अमीरात। क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात अर्थात यूएई में। तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस मशहूर मंदिर ने आदि महोत्सव के उपलक्ष्य पर झंडा फहराया? मीनाक्षी मंदिर, अयोध्या, महाकालेश्वर मंदिर, दक्षिणेश्वर काली मंदिर। कौन सा होगा? आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा मीनाक्षी मंदिर जो मदुरई में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। केंद्र सरकार ने आईटी और बीपीओ कंपनी के लिए घर से काम करने की, करने के लिए जारी निर्देश को कितने तारीख तक के लिए बढ़ा दिया है? इकतीस दिसंबर 2020, 15 अगस्त 2020, 1 दिसंबर 2020, 10 अक्टूबर 2020। तो इस तारीख को बढ़ा दिया है 31 दिसंबर 2020 तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वेस्ट टू एनर्जी नाम से एक पहल की शुरुआत की है? बिहार, पंजाब, झारखंड, उत्तराखंड। आंसर करें पंद्रह नंबर का। तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका ने किस देश को ह्यूस्टन ने अपना वाणिज्य दूतावास बंद करने का आदेश दिया है? नेपाल, पाकिस्तान, चीन, रूस। आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा चीन। प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद ने श्रमिकों की मदद के लिए निम्न में से किस ऐप को लॉन्च किया है? प्रवासी रोजगार ऐप, हमसफर रोजगार ऐप, साथी रोजगार ऐप और सोच रोजगार ऐप। आंसर करें, आंसर करें सत्रह नंबर का। तो प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी ने देश की राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला के निलंबन को कितने महीने के लिए बढ़ा दिया है? दस महीने, छः महीने, आठ महीने, तीन महीने। आंसर करें अठारह नंबर का। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका छः माह तक। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एक बार पुनः वर्ष उन्नीस सौ छियानवे के भू हस्तांतरण के प्रस्ताव की ओर संकेत देते हुए सीमा विवाद को सुलझाने के लिए भूटान को एक समाधान पैकेज का प्रस्ताव दिया है? नेपाल, बांग्लादेश, चीन, भारत। किसने? उन्नीस नंबर का आंसर करें तो ये चीन दिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गाओफेन 905 नामक optical remote sensing satellite launch किया गया। इस उपग्रह का संबंध किस देश से है? इजरायल, अमेरिका, चीन, जापान। आंसर करें 25 नंबर का। चलिए आंसर इसका हो जाएगा चीन का है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना लागू करने में शीर्ष पर रहा? गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक। आंसर करें 26 का, तो इसका हो जाएगा मध्य प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखने देखते हैं। Our only home, our own, our only home a climate appeal to the world नामक पुस्तक के लेखक कौन है? चेतन भगत, अरुंधति राय, विरल वी आचार्य, दलाई लामा। आंसर करें 27 नंबर का, तो ये दलाई लामा हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ऑपरेशन रक्षक निम्नलिखित में से किसने सम, किससे संबंधित है? ऑपरेशन रक्षक कोविड नाइन्टीन के दौरान रोगियों को सुरक्षा रखने हेतु, जम्मू कश्मीर में आतंकवाद विरोधी अभियान हेतु, चीन के विरुद्ध अरुणाचल प्रदेश में मोर्चा बंदी हेतु, इनमें से कोई नहीं। आंसर करें 28 का, 28 का आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में आतंकवादी विरोधी के लिए। निम्नलिखित में से किस film and television institute of India का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? शेखर कपूर, सुभाष घई, नीना गुप्ता, कंगना रनौत। आंसर करें 29 का, तो ये शेखर कपूर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 के विजेता है। मैन बुकर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 के विजेता कौन है? आंसर बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा मारिके लुकास, आंसर बी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश ने पुनः इस्तेमाल में लाए जाने योग्य स्पेसक्राफ्ट का सफल परीक्षण किया है? जापान, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत। आंसर करें इकतीस का, तो इसका आंसर हो जाएगा चीन किया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस तिथि को ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है? 16 सितंबर, 17 सितंबर, 18 सितंबर, 19 सितंबर। आंसर करें 32 का, इसका आंसर हो जाएगा 16 सितंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। U U F U E F A super cup का संबंध किस खेल से है? कबड्डी, फुटबॉल, शतरंज, बेसबॉल। आंसर करें 33 का, आंसर हो जाएगा फुटबॉल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित ग्रहों में से वह कौन सा है ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है? पृथ्वी, बुध, मंगल, बृहस्पति। पृथ्वी का है, चंद्रमा, बुध का भी है, बुध का नहीं है। पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसका नहीं है, तो बुध हो जाएगा बी नंबर। चलिए बाकी सबका है। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? पैंतीस का आंसर करें। रिफ्ट घाटी का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सर्वाधिक शुष्क मरुस्थल है? Thar, Sahara, Atacama, Patagonia. Patagonia answer करें छत्तीस का आंत आटाकामा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप सब इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें, अपना सुझाव दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता की जाती है किसके द्वारा? राज्यसभा के अध्यक्ष के द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, लोकसभा स्पीकर के द्वारा, राज्यसभा के विपक्ष के नेता के द्वारा। सैंतीस का आंसर करें तो लोकसभा स्पीकर के द्वारा। अगला क्वेश्चन, कृत्रिम सोना का संगठन है, कृत्रिम सोना का संगठन कौन है? संगठन संगठन कौन है? तो कॉपर और एल्युमिनियम, सी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्ध के संबंध में अभियुक्त को दोहरे दंड एवं स्व अभिशासन में संरक्षण प्रदान करता है? अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 22, अनुच्छेद 21। आंसर करें, अनुच्छेद 20 होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्न से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, मुख्य न्यायाधीश द्वारा। आंसर करें, राष्ट्रपति के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा हटाया जा सकता है? लोकसभा के द्वारा, संसद के द्वारा, भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा। 44 आंसर होगा संसद के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक मिस्टेक है इसलिए आज यहीं तक हो पाएगा और क्वेश्चन अच्छा से दिखाई नहीं दे रहा है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।